हमारी गाय नजर नहीं आ रहे हैं, भगवान ने का नेत्रवंद करें गौज़ वाल उने नेत्रवंद किया, भगवान अपने हर्दैस stars यही गाय को उथपंड करते हैं एक वर्ष हो गई किसी को यही पता नहीं चल पा रहा है कि यह मेरी गाय है कि कोई माया भी गाय है वाल वाल बगवान का नाम बगवान का गुलगान गाते जाते हैं आएए हम भी बगवान का गुलगान कर लें नटवर नाउंगर नंदा छोटी छोटी गई या एक मिठी टलेयों के साथ मैं सभी तो आएंगे सअब्रे सरकार depths इतीं वक्त आए को फिश्वर की बमिएअ च्योंट कर गया है एbia जाते है है ग्वालबाल नाच दो जा रहा है पर किशी ग्वाल को यह नहीं पता कि यह गए मेरी है कोई माया भी है कि एक वर्श गया है कि ब्रमाची ने देखा कि अब तो वो नंद ग्वाल करें चोड़ा रोते रोते मर गया हो उन चलो देख हूं जागा देखा तो वही गाय वही बच्छडे वही ग्वालवाल पर कनया नहीं थे भगवान ने प्रह्मा जी का में दारण किया वर्मलोग में पहुचे वर्मलोग वासियों से कहा वह एक बात बता रहे हैं एक डूबली केट ब्रह्मा आ चुका है विश्वास मत करना अगर यहां आ जाए तो वाको हीट पत्थर मार के भगा देना है और खुद ब्रह्मा जी की कुर्शी पर बैठ गए थे ब्रह्मा जी गए ब्रह्मलोग में प्रवेश करने वाले थे कि ब्रह्मलोग वासियों ने ब्रह्मा जी में इड़ पर दरमारना प्रारम कर दिया कि हमारे सिरकार ने ठीक कहा था कि कोई डूबली केट ब्रह्मा आ रहा है इतना इड़ पर दरमारे कि ब्रह्मा जी कह लगे हमने तुम्हारा राजा हूं त कि बाध कि द्रॉक च खुछी सब अगरgreg मैं परिच्छा ले करके गलत कि ब्रमा जी सीड़ी पर बैठ करके ठागुर ची को देखते हैं सावरे सरकार वांजुरी बैणने वाला वहीं बेटे हुए है बर्मा जी के लिकर आपके रहा जी को देखू सजू अमतों को सब्सकत है सावरे सरकार अंतर द्यान अब प्रमा जी वहां से बागे सीधे वरंदा बने हैं और स्री ठाकुर जी के चरड़ों में किर पड़े प्रभू हमें जमा कर दो हमसे भूल हो गई भगवान कहते हैं जब पत्ती पढ़ती है ना तो आओ आओ चिलाते हैं और जब आ जाते हैं तो कंस के पास में रही है कंस बैठा बैठा विचार कर रहा था नारत जी कहते हैं चिंता काई कु कर रहे हो क्या कर रहे है चिंता है किसी छुपे रिपो की तो दावा करो हराई डारो यद अंदर है कच्छु रोग दोस्तों करके दवा दिखाई डारो अगर शरीर में कोई बीमारी है तो दवाई देचिए अगर किसी योदा की किसी भी तुमें चिंता है तो पूरी जैना को लेकर के दावा बोल दो सुक्देव जी कहते है कंसने का क्या करना चाहिए बोले पत्र लिख दो नंद बाबा के आ और उस पत्र में लिख दो काली दे में जो पुष्प है वो पुष्प हमारे दर्वार तक आने चाहिए कनिया के आथ से पुष्प तोड़ करके आना चाहिए और नहीं आये तो नंद ये सदा को जेल में डाल दिया जाएगा पत्र पहुंचा दिया नंद बाबा ने पत्र को पढ़ा तो रोने लगे मैं अपने चोड़ा को काली दे में कैसे भीजूँगा भगवान सावरी सरकार ने जब उस पत्र को देखा और ये कथे धंकी किस्को देरा होता है अरे वो तो मेरा घर है हो जिस जगा इसता होता वही होता है अग जेल में या फान पर इंद मिचत अब जब में तर मटें हो के लिखार गेल के गहाई हुआर एक गैंद बनाई से घंदा लियो वगवान जीदे काली दैपर पहुंचे अपनी और बल्दाओं को किया और वागी पूरी श्यना ग्वाल मंडल एक तरब स्री दामा की और भगवान काली दैपर गैन खेलने लगे है गैन भन बनाती हुई भगवान कनियां के पास में जब आई भगवान ने इस प्रकार दंडा मारो सीधी गैन जाकरके काली दैमेंस गिरी है कि फिरेट कर लागता हैं मेरी घैन वापस कर दो भगवान कहते हैं या गैन को कैसे वापस करतो उसमें तो काली अ रहता है अगर मैं अंदर जाओं तो काली नांग मुझे खालेगा स्रीदामा कहता है ज्यादा ठखुराई की ना तो एक तमाचे में सारी ठखुराई धरी की धरी रह जाएगी हमारी गेंद चाहिए भगवान कहते हैं घर चल दूसरी पड़ियां गेंद बनाके देंगे स्रीदामा कहता गैंद चाहिए तो यहीं चाहिए दूसरी गैंद नहीं चाहिए तो भगवान ब्रक्ष पर चड़ जाते हैं चलांग लगाई सीदे काली दे में अब गौालवाल सब गब आए पूरे ब्रजमंडल में सोर मच गया कि कनेयां काली दे में कूद गए यमनाजी के सबसले किनारे काली değ के किनार इतनी भीड़ लगी है रंद यी इसुदा गये बचरी वालवाल सब रहे सब श्रीदामा को गालीयां देने तो आज तुझे मरना मता भगवान ने का अपने पती को जगाई आए गाई दे जगातनिक अपने पति को कुछ बात उसी से करना है जो मरने को ही आई है तो मरने से डरना फिवल अपने पती को जगाई मएयाज अगर मेरी मिलत्यूसी का अपनी पते के हैं वह और मैं नग पत्निया घती चु छेता सोबालक है मेरों पती तुझे खा लेगा भाग जा काई को किसी महिया की गोदू जा रहे हैं भगवान कहते हैं हम ही ऐसे छोटे बालक और सब का गर्भ गिराएंगे हम यद बंसी बंसी वारे और बंसी यहीं बजाएंगे जब तक अपने पती को नहीं जगाएगे तब तक हम यहां से जाएंगे नहीं नाग पतनी हाथ जोट रही हैं और भगवान अपनी हट पर लगे वगवान गए दौर करके और नाग के पूछ पर अपना पैर रख दिया नाग बंद बनाता हुआ खड़ा हुआ कौन से दुष्ट की मर्टियों आज मेरे आतों से लिखिया अच्छा दन्नों सवाल है भगवान इस सरीर के ऊपर कालिया ने अपना सरीर लपिटा जब पूरा सरीर लिपट गया भगवान ने पिर अपना सरीर बढ़ायों काली नाग पत्णिया बोली अरे तो कनिया अरे मेरे मेरे प्रभू मेरे पतीको छमा कर दीजिए मेरा श्रूह मत उज्दारियां मिश्घु अरभान में इना की जातिकर अंट पर शबाज कालिया अंट को मारा नहीं व्युक्त नहीं और उसकी सरर पर सबार हो जाते काली नाग के फन पर वगवान तंडब करने लगे है उनाचत गिर्धारी उनाचत गिर्धारी तंडब